हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो स्वागत है आप सभी का पुनः मेरे YouTube channel Neelaka physics classes में। और हम बढ़ रहे हैं लगातार Revision Series 2022 के अंदर। तो हमारे पास इस सीरीज में आज हम क्वेश्चन नंबर 4 कंप्लीट करेंगे। 3 क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो चुके हैं एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज में। और आज हमारे पास जो मोस्ट क्वेश्चन होगा वो होगा विद्युत द्विध्रुव के कारण विद्युत विभव, यानी किसी विद्युत द्विध्रुव के कारण विद्युत विभव का मान कितना होगा। आज हम इस सूत्र की स्थापना करेंगे आज की क्लास में। तो प्यारे विद्यार्थियों, विद्युत द्विध्रुव होता क्या है इसके बारे में हम जान ही चुके हैं कि अगर हमारे पास कोई दो समान परिमाण व विपरीत प्रकृति के आवेश यदि एक दूसरे से कुछ अत्यल्प दूरी पर स्थित हो, तब इस प्रकार से जो जोड़ा बनेगा, जो युग्म बनेगा, उस व्यवस्था को ही हम एक इलेक्ट्रिक डाइपोल कहते हैं। और उसके संगत जो भौतिक राशि डेवलप होती है उसे हम यहाँ पर कहते हैं विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, जिसका मान होता है किसी एक आवेश का परिमाण और दोनों आवेशों के बीच की दूरी। और हमारे पास यहाँ पर इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट जो उत्पन्न होगा, यानी विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण उत्पन्न होगा, उसकी डायरेक्शन होती है नेगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की ओर। तो हमारे पास इसके बारे में हम ऑलरेडी जान चुके हैं। तो अब हमारे पास पॉइंट ये है कि अगर कोई एक बिंदु आवेश होता है, अगर कोई सिंगल चार्ज होता है, तो सिंगल चार्ज के कारण जो विद्युत विभव होता है उसका फॉर्मूला होता है V बराबर KQ by R, जहां K बराबर हम जानते हैं 1/4 पाई एप्सिलॉन not होता है। एप्सिलॉन not बराबर निर्वात की विद्युतशीलता। अगर हमारे पास कोई सिंगल चार्ज होता है वो भी बिंदु रूप में माना जाता है, जिसकी साइज होती है वो उस दूरी की तुलना में बहुत कम होती है, उसे ही हम बिंदु आवेश मानते हैं। तो अब हमारे पास किसी एक आवेश की बात करते हैं तब होगा V का मान ये, दूसरे सिंगल चार्ज की बात करते हैं तो विद्युत विभव का मान होगा ये। लेकिन जब एक से ज्यादा आवेशों का अगर कॉम्बिनेशन है तो वहां पर टोटल विभव जो होगा वो आपको याद आ चुका होगा प्यारे विद्यार्थियों। कौन से सिद्धांत से ज्ञात करेंगे हम? अध्यारोपण के सिद्धांत से, जिसके अनुसार सभी विभवों का जो बीजगणितीय योग होगा वो हम यहाँ पर ज्ञात करेंगे। तो हमारे पास इस अध्यारोपण के सिद्धांत में कितने चार्जों के कारण विभव आएगा? दो चार्जों के कारण, माइनस क्यू और प्लस क्यू के कारण। तो सेम उसी प्रकार से होगा लगभग लगभग ये, जिस प्रकार से विद्युत द्विध्रुव के अक्ष और निरक्ष पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान ज्ञात किया जाता है। प्लस क्यू आवेश के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड ज्ञात करते हैं, माइनस क्यू के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड ज्ञात करते हैं। तो हमारे पास यहाँ पर भी टॉपिक यही है कि पहले हम माइनस क्यू के कारण ज्ञात करेंगे तो ये सूत्र हो जाएगा ये वाला, अगर हम प्लस क्यू के कारण ज्ञात करेंगे तो ये सूत्र हो जाएगा हमारे पास ये वाला। दोनों को जोड़ देंगे, दोनों को जोड़कर हमारे पास जो आंसर आएगा वही हम कंप्लीट करते हैं। तो बढ़ते हैं आज के टॉपिक के अनुसार। तो स्वागत है पुनः आप सभी का मेरे YouTube channel Neelaka physics classes में। तो हमारे पास सबसे पहले हम यहाँ पर एक इलेक्ट्रिक डाइपोल की संरचना कंप्लीट कर लेते हैं। उसके अनुसार हमारे पास यहाँ पर कोई चार्ज है माइनस क्यू, यहाँ पर कोई चार्ज है प्लस क्यू।
ये जो चार्ज है वो बिंदु A पर स्थित है, ये जो चार्ज है वो बिंदु B पर स्थित है। दोनों आवेशों के बीच की जो दूरी है वो 2a है और ये हो गया उस विद्युत द्विध्रुव का केंद्र बिंदु O। और विद्युत द्विध्रुव के केंद्र O से प्रत्येक आवेश के बीच की जो दूरी होती है वो हम स्मॉल a मान लेते हैं, क्योंकि दोनों के बीच की दूरी 2a होती है। जो जो कथन यहाँ पर बोला जा रहा है उसको आपको थ्योरी के रूप में भी लिखना है। तो अब हमारे पास इस विद्युत द्विध्रुव के कारण कोई r दूरी के ऊपर कोई बिंदु लेते हैं, जो कि हो सकता है उसकी अक्ष पर हो, हो सकता है उसकी निरक्ष पर हो, या वो अदर और कहीं पर भी हो सकता है। तो माना कि वो जो बिंदु है वो इस पॉइंट पर है, तो P बिंदु यहां पर है, जो कि न तो उसकी अक्ष पर है और न ही निरक्ष पर है। ये जो बिंदु P है वो यहां पर इस द्विध्रुव से थीटा कोण पर स्थित है। केंद्र से r दूरी पर कोई बिंदु P है जहां पर हमें परिणामी वैद्युत विभव का मान ज्ञात करना है इन दोनों आवेशों के कारण। तो हमारे पास माना कि -q के कारण P बिंदु पर जो विभव है उसका मान ये होगा V बराबर -kq/r। लेकिन R तो हमने मान रखा है केंद्र से और इसके बीच की दूरी, तो हम यहाँ पर A बिंदु से P बिंदु के बीच की जो दूरी है वो मान लेते हैं R1। तो हमारे पास यहां से यहां तक की जो दूरी है वो हमने मान ली है R1। Clear है? तो एक फॉर्मूला हो गया V1 बराबर -kq/R1। Same इसी प्रकार से अब प्लस Q के कारण जब यूज करेंगे तो हमारे पास यहां पर आएगा मान ये वाला, तो हमारे पास ये दूरी मान लेते हैं हम कितनी है R2 है, तो हमारे पास आ जाएगा V2 बराबर प्लस KQ/R2। दोनों को जोड़ेंगे, अध्यारोपण का सिद्धांत लगाना है, तो हमारे पास ये हो गया R2। जो P है वो जो निर्भर होगा, एक तो R पर निर्भर होगा, एक थीटा पर निर्भर होगा, क्योंकि यहाँ पर थीटा बन रहा है। तो हमारे पास जो वैल्यू अवेलेबल है R1 और R2, इस R1 और इस R2 का जो मान है वो R और थीटा के रूप में कन्वर्ट हो जाए। तो इसके लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे कि इस वाले लाइन को आप थोड़ा आगे बढ़ाइए और आगे बढ़ाकर इसके ऊपर इस बिंदु से एक लंब डालिए। यहां पर आपने एक लंब डाला है और इस बिंदु को नाम दे दिया C। Same इसी प्रकार से इतनी ही दूरी के ऊपर एक लंब आप यहां से डालिए और इस बिंदु को नाम दे दिया आपने D। यहां पर 90 डिग्री का एंगल है, यहां पर 90 का एंगल है। जब आपके पास यहाँ कोण थीटा बन रहा है तो इस पॉइंट पर भी एंगल जो होगा वो थीटा ही बनेगा शीर्षाभिमुख कोण से। तो हमारे पास देखिए यहाँ पर दो ट्रायंगल बन जाएंगे, ACO और BOD। ये दो त्रिभुज आपके यहाँ पर कंप्लीट होंगे। अब हमें ज्ञात करना है R1 और किसका मान R2 का। तो सबसे पहले तो हमें इसकी लैंग्वेज लिखनी है, थ्योरी लिखनी है, जो कि किसी प्रकार से रटना नहीं है। जो जो आपने प्रोसेस यहाँ पर किया है उसी को टाइप कर दीजिए, बस उसी की फोटोकॉपी करनी है आपको। तो आपके पास क्या लिखा था आपने कि माना कि AB एक विद्युत द्विध्रुव है जिस पर आवेश क्रमशः Q वह प्लस Q है। विद्युत द्विध्रुव की जो लंबाई है वो 2a है, उसके केंद्र से प्रत्येक आवेश के बीच की दूरी कितनी है, स्मॉल a है। केंद्र से r दूरी पर स्थित किसी बिंदु P पर हमें परिणामी विद्युत विभव का मान ज्ञात करना है। यहाँ पर माइनस Q से P के बीच की दूरी R1 है, B से P के बीच की दूरी R2 है, इतना काफी है। अब यहाँ पर आगे हम लिख सकते हैं कि P और रेखा को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं तो A बिंदु से उसके ऊपर एक लंब डालते हैं AC। Same इसी प्रकार से इस P और रेखा के ऊपर B से एक लंब डालते हैं BD। यहाँ तक का मैटर हमारा कंप्लीट हो जाता है। अब हमारे पास यहाँ का जो डायग्राम है उसके अनुसार हम यहाँ पर नोट करेंगे कि हमारे पास पहले प्लस Q के कारण कितना विभव आएगा, माइनस Q के कारण कितना आएगा, दोनों का मान हमने यहाँ पर ज्ञात कर भी रखा है। अब आप इनको अलग अलग करके सिस्टम से लिख लीजिए, फिर देखते हैं इसके आगे। तो अब हम यहाँ पर अलग अलग आवेशों के कारण P बिंदु पर कितना विभव होगा वो ज्ञात कर लेते हैं। तो फर्स्ट हमारे पास में है माइनस Q के कारण, यानी माइनस Q आवेश के कारण, माइनस Q आवेश के कारण बिंदु P पर विद्युत विभव, तो V1 बराबर क्या फॉर्मूला होगा, 1/4 पाई एप्सिलॉन नोट, यहाँ पर है माइनस का Q और अपॉन में कितना जाएगा R1, क्योंकि यहाँ पर माइनस Q से बिंदु P के बीच की दूरी कितनी है R1 है। यहाँ पर 1/4 पाई एप्सिलॉन नोट को मैं K use कर सकता हूं। तब हमारे पास फाइनल सूत्र बन जाएगा minus K Q upon R1, equation number first. Same इसी प्रकार से प्लस Q के कारण P बिंदु पर जो विभव है उसका मान ज्ञात कर लेंगे। प्लस Q आवेश के कारण, प्लस Q आवेश के कारण बिंदु P पर विद्युत विभव, देखिए सेम इसी प्रकार से आ जाएगा V2 बराबर 1/4 पाई एप्सिलॉन नोट, यहाँ पर Q, यहाँ पर R2 और ये हो गया KQ by R2, equation number second. दो ही चार्ज थे, दोनों के कारण विभव आ चुका है, तो परिणामी विभव बिंदु P पर अध्यारोपण के सिद्धांत से, इसलिए P बिंदु पर परिणामी वैद्युत विभव, परिणामी वैद्युत विभव अध्यारोपण के सिद्धांत से, अध्यारोपण के सिद्धांत से, तो वो हो जाएगा V बराबर V1 plus V2। यहाँ पर V1 का मान हमारे पास में है KQ by R1 plus में है KQ by R2, यहाँ KQ आ जाएगा कॉमन। तब हमारे पास आगे बढ़ते हैं इससे, तब होगा V बराबर KQ आ गया यहाँ पर कॉमन, यहाँ पर बच गया 1/R1, यहाँ पर बच गया 1/R2।
भिन्नों में संख्या है, भिन्नों में संख्या देखते ही लघुत्तम लीजिए आप, अगर बीच में प्लस माइनस का चिन्ह है तो आपके पास में आ जाएगा KQ, लघुत्तम आ गया R1 R2, यहां पर आ जाएगा माइनस R2, यहां पर आएगा प्लस का R1, तो फाइनली V बराबर KQ R1 R2 R1 R2, equation number third. ये फाइनली विभव का मान हमारे पास आ जाता है, लेकिन हमारे पास में R1 R2 का मान नहीं है। हमारे पास में वैल्यू रहेगी द्विध्रुव के केंद्र से कितनी दूरी पर P बिंदु है जहां पर हमें विद्युत विभव ज्ञात करना है, तो इसका मतलब हमारे पास R का मान रहेगा। विद्युत द्विध्रुव से कितने एंगल पर वो बिंदु है, अक्ष पर है, निरक्ष पर है, कहां पर है, उसका मान हमारे पास में होगा। तो इसका मतलब ये है कि R1 R2 को कन्वर्ट करना है R और थीटा के फॉर्म में, और उसके अनुसार हम क्या कर सकते हैं प्यारे विद्यार्थियों, हमने यहाँ पर किया है इसके लिए कि P और रेखा को आपने आगे बढ़ाया है और उसके ऊपर एक AC लंब डाला और एक लंब डाला आपने BD। तो आप यहाँ पर डायग्राम से देखिए कि यहाँ पर जब कंडीशन ये हो कि यदि R very very greater than A हो, यानी ये दूरी बहुत बड़ी है, ये बहुत छोटा है, तो उस स्थिति में PA का जो मान होगा वो PC के बराबर हो जाएगा। PA का जो मान होगा यानी यहां से लेकर यहां तक की जो दूरी है वो PC के बराबर हो जाएगी, तथा P से लेके B के बीच की जो दूरी है वो लगभग PD के बराबर हो जाएगी, यानी PD बराबर PB और PA बराबर PC हो जाएगा। और PC की जगह मैं लिख सकता हूं R1 और PD की जगह लिख सकता हूं मैं R2। इस ज्यामिति के अनुसार यहां पर हम लिख सकते हैं, इसलिए AP लगभग बराबर हो जाएगा CP के और DP लगभग बराबर हो जाएगा BP के, और CP जो है वो किसके बराबर, R1 के बराबर मान लेंगे, DP जो था वो किसके बराबर हो जाएगा R2 के, और R1 R2 के मान यहां पर रखने और इसको हल कर लेना। अब आप यहां से देखिए थोड़ा सा P से लेके C के बीच की जो दूरी है वो दो पॉइंटों से मिलकर बन रही है, PO plus OC, PO plus OC, यानी ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा दोनों जुड़ते हैं तब हमारे पास में आता है ये। तो यहां पर मैं लिख सकता हूं ज्यामिति से, यानी जो संरचना बनी हुई है उसी से ज्यामिति से मैं लिख सकता हूं कि PC जो है वो PO plus OC के बराबर है, क्योंकि देखो P से लेके O तक तो यहां कंप्लीट हो ही जाता है और उसके आगे OC और जुड़ा हुआ है, और ये C से लेके P जो है वो लगभग किसके बराबर है, PA के।
तो मैं यहाँ PC की जगह क्या लिख सकता हूँ, AP लिख सकता हूँ। तो PO की जगह मैंने R लिख दिया और OC मेरे को ज्ञात करना है। इक्वेशन नंबर दे दिया मैंने 4, AP की जगह मैं R1 लिख सकता हूँ। तो हमें यहाँ पर एक्स्ट्रा किसका मान ज्ञात करना है, OC का। देखिए आप इधर चित्र की ओर, यहाँ पर हमारे पास ये वाला मान चाहिए आपको, ये वाला मान OC ये आपको चाहिए, और यहाँ से लेके ये वाला मान आपके पास में है कितना, A। Theta यहाँ पर बना हुआ है तो थीटा के सामने वाली भुजा क्या होगी, लंब होगी। यहाँ पर 90 डिग्री का एंगल है तो 90 डिग्री के सामने वाली भुजा क्या होगी, वो आपके कर्ण होगी। ये क्या हो गया इसका आधार, आधार ज्ञात करना है, कर्ण आपके पास अवेलेबल है। आधार और कर्ण में किसका संबंध होता है, कोस थीटा का संबंध होता है, यानी कोस थीटा बराबर होता है आधार बटा कर्ण। तो हम यहाँ पर OC की जगह कोस थीटा वाला ही रूप यूज करेंगे। तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं त्रिभुज, यहाँ पर हमारे पास में आ जाएगा ACOC, तो यहाँ पर हो जाएगा कोस थीटा बराबर आधार है हमारे पास OC और कर्ण हमारे पास में AO, AO हमारे पास में होगा। तो OC बटा AO की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, A लिख सकता हूँ। तो OC बराबर क्या हो जाएगा प्यारे विद्यार्थियों, A cos theta से गुणा हो जाएगा, तो A cos theta. Equation number 5 मैंने इसको दे दिया है। यहाँ इस OC का मान आप यहाँ पर पुट कर दीजिए इस पॉइंट के ऊपर। तो समीकरण 4 और समीकरण 5 का उपयोग करना है और इसको कंप्लीट करना है। तो फिलहाल आप इसको यहाँ तक नोट कर लीजिए, फिर बढ़ते हैं इससे आगे। और प्यारे विद्यार्थियों लग रहा है कि समझ में आ रहा है तो उसी समय सेंड कर दीजिए अपने साथियों को भी, ताकि उनका भी रिविजन कंप्लीट हो सके। नोट कर लीजिए इसको यहाँ तक। समीकरण 4 यहां तक, समीकरण 4 के नीचे का भाग है ये वाला और इसके आगे वाला भाग हल कर रहे हैं हम यहाँ पर। यहाँ पर हो जाएगा समीकरण 4 व समीकरण 5 से। तो यहाँ पर AP की जगह मैं क्या यूज कर सकता हूँ, AP की जगह यूज कर सकता हूँ R1। यहाँ पर R already आ चुका है और OC की जगह मैं यूज कर सकता हूँ A cos theta, तो A cos theta equation number 6। ये हमारे पास R1 का मान आ गया, जो ये R1 उठा के यहां पर पुट करना है। सेम आगे बढ़ते हैं इससे आगे, त्रिभुज आपके पास में ये पॉइंट देखिए, यहां पर OBD ये वाला जो ट्रायंगल है, थोड़ा फोकस करना बस, उसके बाद तो कंप्लीट हो जाएगा। थीटा है तो थीटा के सामने वाली भुजा जानते हो लंब, ये आपके 90 था, ये हो गया इसका कर्ण और ये हो गया इसका आधार। आपको ज्ञात करना है कौन सी भुजा, ये वाली भुजा। तो इसके अनुसार हमारे पास क्या लिख सकते हैं अब हम, तो अब हम जान चुके हैं कि हमारे पास PO जो है वो किस किस से मिलके बना हुआ है, हमारे पास मिलके बना हुआ है किससे, OD plus DP से मिलकर ये बना हुआ है। PO जो था यानी P से लेके O की जो दूरी है वो किससे मिलके बनी हुई है, OD plus DP से। तो DP की जगह क्या पुट करना आपको, BP। तो हमारे पास इसका मान ज्ञात करना है, ये वाला पद एक्स्ट्रा है तो इस OD को उठा के इधर भेज दीजिए। तो क्या बचा देखो, PO यहां पर पहले से OD को इधर चेंज कर दिया तो क्या हो गया, OD हो गया, और DP की जगह मैं क्या लिख सकता हूं, BP लिख सकता हूं। अब देखिए BP बराबर तो क्या है, R2 है, PO बराबर क्या है, R है, PO बराबर क्या है, R, और यहाँ पर क्या है, OD। तो ये वाली दूरी और चाहिए आपको, तो ये वाली दूरी क्या बनी, इसका वापस आधार ही तो बना, तो त्रिभुज वही लग जाएगा हमारे पास। इक्वेशन नंबर 7 दे दिया तो त्रिभुज हो जाएगा हमारे पास में ODB से कोस ही निकालना है क्योंकि आधार और कर्ण का रिलेशन है। कोस थीटा बराबर क्या हो जाएगा, OD बटा OB हो जाएगा। OD हमें ज्ञात करना है, OB का मान A है तो OD बराबर क्या हो जाएगा, A cos theta, तो OD बराबर हो जाएगा A cos theta. Equation number 8। OD का मान उठा के आप यहां पुट कर दो समीकरण नंबर 7 में, तो इसके आगे आप लिख सकते हो समीकरण 7 व समीकरण 8 से हमारे पास क्या बनेगा, देखिए R2 बराबर R minus A cos theta, equation number 9। तो R2 का मान आ गया R minus A cos theta, R1 का मान आ गया R plus A cos theta. एक में A cos theta जुड़ रहा है और एक में A cos theta घट रहा है, बस इतना ही अंतर है। तो हमारे पास ये ज्यामिति से हमने इसको हल कर लिया है। अगर मान लीजिए कि समय आपके कम पड़ता है प्यारे विद्यार्थी और क्वेश्चन आपको आए जा रहे हैं आए जा रहे हैं और समय कम पड़ रहा है, तो उस समय आप यहाँ पर इसको शॉर्टकट कर सकते हैं एग्जाम के हिसाब से। बाकी तो समझाओगे तो सबसे ज्यादा बेटर है, लेकिन अब परिस्थिति ऐसी बन चुकी है कि आपके पास क्वेश्चन छूट रहे हैं और अभी भी आपकी ये प्रश्न चल ही रहा है, तो आप यहाँ पर यहाँ तक कंप्लीट कर लीजिए। फिर उसके बाद में आप डायरेक्ट यहाँ पर थोड़ा सा लिख दीजिए कि चित्र की ज्यामिति के अनुसार R1 बराबर R plus A cos theta और R2 बराबर R minus A cos theta, दोनों समीकरण डायरेक्ट लिख लीजिए और प्रश्न में पुट करके हल कर लीजिए, ताकि आपकी इतना वाला मैटर बच जाएगा और समय भी बचेगा और आपकी एक्स्ट्रा प्रश्न कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन परिस्थिति आपकी तभी की है जब आपके पास समय कम पड़ रहा हो तभी, अन्यथा समझाना तो जरूरी है कि आया किसकी वजह से था। तो हमारे पास ये जो एक्स्ट्रा हमने यहाँ पर करेक्शन किया है इसको आपको नहीं करना है कुछ भी गड़बड़ डायग्राम में, ये आपको समझाने के लिए था, बाकी एक्स्ट्रा आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। तो यहां तक आप इसको नोट कर लीजिए। नेक्स्ट में हम समीकरण 6 समीकरण 9 से मान 3 में रखेंगे, हल करेंगे और आंसर कंप्लीट नोट कर लीजिए आप इसको यहां तक। तो अब समीकरण नंबर 6, समीकरण नंबर 6 व समीकरण नंबर 9 से R1 व R2 के मान इक्वेशन नंबर 3 में रखने पर हमारे पास फाइनली V का जो मान आएगा V बराबर यहां पर KQ, यहां पर हमारे पास था R1 और R1 की वैल्यू हमारे पास में आई कितनी, R plus A cos theta, ये वैल्यू हमारे को मिली, माइनस में R2 की वैल्यू थी R minus A cos theta, ये हमारे पास R2 की वैल्यू। तो R plus A cos theta यहां पर आ गया r plus a cos theta, यहां पर आप ब्रैकेट हटा दीजिए, हल कीजिए तो v बराबर यहां पर kq, यहां पर आ गया r plus a cos theta minus r plus a cos theta. यहां पर फॉर्मूला हो गया r plus a cos theta और यहां पर हो गया r minus a cos theta, यानी a plus b a minus b, तो सूत्र हो जाएगा a square minus b square. आप जानते हैं a plus b a minus b बराबर होता है a square minus b square. यहां पर भी हो जाएगा r square minus a square cos square theta, ये कंप्लीट हो जाता है। यहाँ r से ये r cancel हो जाएगा क्योंकि कट जाएगा, कटने पर आपके पास ये हट जाएगा, तो v बराबर हो जाएगा kq, यहाँ पर हो गया 2a cos theta, a cos theta a cos theta, और अपॉन में क्या बच गया r square a square cos square theta. ये मान हमारे पास बच जाता है। इसको मैं दे देता हूं इक्वेशन नंबर 10। इक्वेशन नंबर 10 आपके कंप्लीट हो चुका है। अब आपको यहां पर कंडीशन लगानी है कि यदि r very very greater than a है, तब आपको बताया हुआ है कि इस r square की तुलना में a square वाला जो पद होगा वो क्या हो जाएगा, नगण्य हो जाएगा, क्योंकि इसकी तुलना में बहुत छोटा है, तो ये पद आपके यहाँ से हट जाएगा। तो आप लिख सकते हो r square की तुलना में a square cos square theta को नगण्य मानने पर, किस प्रकार से नगण्य होगा ये आपको समझाया हुआ है, इससे पहले वाले भाग में बताया हुआ था। यहां से are square को कॉमन ले लीजिए, यहाँ 1 बचेगा, are square जाएगा इसके अपॉन में, बड़ा मान है छोटे मान में भाग देंगे, बहुत अत्यल्प मान आएगा। यहाँ 1 था, 1 की तुलना में घटाओगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसलिए ये पद यहाँ से हटा सकते हो। सेकंड हमारे पास में है विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, क्योंकि इसके कारण ही तो मान हम ज्ञात कर रहे हैं, तो P बराबर हम जानते हैं Q into कितना होता है 2a। तो फॉर्मूले में देखिए कि Q into 2a आपके पास है अथवा नहीं है। तो यहां से देखिए Q है आपके पास में, 2 है आपके पास में और A भी आपके पास में है, तो Q 2a इन तीनों की जगह मैं क्या पुट कर सकता हूं, P put कर सकता हूं। तो इसलिए अब हमारे पास जो मान इसका आ जाएगा वो क्या होगा वो देखिए अब इसके आगे। तो इसलिए V बराबर ऊपर तो बच गया देखो आपके K, ऊपर K बच गया। नेक्स्ट हमारे पास Q 2a इन तीनों की जगह मैं पुट कर दूंगा P विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण। आगे क्या बच रहा है cos theta, upon में क्या हमारे पास r square, ये पद यहां से हट ही जाएगा, तो हमारे पास बचेगा यहाँ पर r square. और प्यारे विद्यार्थियों आंसर तो आ ही चुका है, ये होगा इसका फाइनल फॉर्मूला, यानी v बराबर हो जाएगा kp cos theta बटा r square. ये हमारे पास इसका फॉर्मूला आ जाता है। अगर वेक्टर फॉर्म में यूज करते हैं अगर वेक्टर फॉर्म में यूज करते हैं तो v जो है वो तो एक अदिश राशि है, क्योंकि p के पास में 1 है ही है और 1 जो है वो एकांक सदिश का परिमाण होता है। इस कारण से इसको मैं लिख सकता हूं v बराबर k, यहां पर आ जाएगा p vector dot r cap upon में r square, क्योंकि वापस हल करके देखिए p का परिमाण कितना p, r cap का परिमाण कितना 1, और डॉट को हटाएंगे तो क्या लगेगा cos theta, तो p1 तो 1 हटा दीजिए, तो p cos theta जो है वो किसके बराबर हो गया p vector dot r cap के, क्योंकि वहां पर 1 होता ही है और 1 जो है वो एक एकांक सदिश का परिमाण है, और दो परिमाण है साथ में cos theta है, तो वहां पर अदिश गुणनफल लिख सकते हैं। तो ये हो गया इसका वेक्टर फॉर्म। अब अगर यहां पर मान लीजिए कि आपको कुछ कंडीशन भी देता है, कंडीशन ये देता है कि जो बिंदु P आपने लिया है अगर वो मान लीजिए उसके अक्ष के ऊपर था, विद्युत द्विध्रुव की अक्ष पर था, तो हमारे पास फर्स्ट कंडीशन हो सकती है विद्युत द्विध्रुव की अक्ष पर। विद्युत द्विध्रुव की अक्ष का मतलब है कि थीटा बराबर कितना डिग्री, 0 डिग्री। तो आप यहां पर v लिखिए, v बराबर, और ये मान कहां पर ज्ञात कर रहे हैं, अक्ष पर, तो यहां पर k, यहां पर p cos 0 degree upon में r square, और फाइनली हो जाएगा हमारे पास में k p बटा r square, और मान हो जाएगा प्यारे विद्यार्थियों मैक्सिमम। यानी हमारे पास उस विद्युत द्विध्रुव की अक्ष पर अगर उसके केंद्र से r दूरी पर कोई बिंदु P लेते हैं तो वहां पर विभव का मान मैक्सिमम होगा। सेकंड ज्ञात कर लेते हैं हम इसकी निरक्ष पर, विद्युत द्विध्रुव की निरक्ष पर, और वहां थीटा बराबर कितना डिग्री होता है, 90 डिग्री होता है। तो थीटा बराबर 90 डिग्री जब आप रखोगे तो यहाँ पर हमारे पास फाइनली जो फॉर्मूला हो जाएगा v, यहाँ पर लिख सकता हूं मैं निरक्ष पर, तो यहाँ पर हो जाएगा k p cos 90 degree, और cos 90 का मान होता है 0, और फाइनली कितना हो जाएगा 0। तो ये हमारे पास में आ जाएगा निरक्ष पर विभव का मान कितना होता है 0। जबकि विद्युत द्विध्रुव की निरक्ष पर जो विद्युत क्षेत्र हमें मिला था वो था kp बटा r cube, अक्ष पर था 2kp बटा r cube, यानी विभव और E का जो फॉर्मूला होता है उसके अनुसार हम यहाँ पर जानते हैं थोड़ा सा कि V बराबर होता है समाकलन E vector dot dr vector, यानी V और E में ये रिलेशन होता है। तो हमारे पास में अगर इलेक्ट्रिक फील्ड है तो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा तो वहां विभव भी होगा, लेकिन एक कंडीशन हमारे पास ऐसी है कि इस निरक्ष पर विद्युत क्षेत्र तो है लेकिन वहां पर विद्युत विभव नहीं है। तो ये आप ध्यान रखना कि क्या ऐसी कोई संभावना या स्थिति है कि जहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड तो होता है लेकिन विद्युत विभव नहीं होता है। तो ये एक कंडीशन होती है कहां पर, विद्युत द्विध्रुव की निरक्ष पर। तो प्यारे विद्यार्थियों, अब आपके पास ये विद्युत विभव वाला जो टॉपिक है वो कंप्लीट हो जाता है और आप इसको नोट कर लीजिए एग्जाम की दृष्टि से, क्योंकि अब आपके पास में इस सत्र में आपके पास चैप्टर नंबर 1 5 मार्क्स का, चैप्टर नंबर 2 जो है वो भी 5 मार्क्स का ही है। और यदि आपकी क्लियर हो रहा है प्यारे विद्यार्थियों तो अन्य दोस्तों को सेंड कर दीजिए ताकि उनका रिवीजन भी होता रहे। इसके अलावा अगर आपको कोई क्वेश्चन ऐसा लगता है कि जिसकी हमें आवश्यकता है, चाहे वो न्यूमेरिकल हो चाहे वो थ्योरेटिकल कोई टॉपिक हो, तो आप कमेंट्स में बता सकते हैं कि इस टॉपिक में हमारी को प्रॉब्लम आ रही है, वो आपकी वीडियो अपलोड कर दिया जाएगा। धन्यवाद।